अब्धित्स प्राइब अलेकुम अलो वारेकुम्स नाम किया है शेक मार्गेटिंग लिखा हुआ रहा है यान मेरे बार शाह मार्गेटिंग शिद्धी बोली इस चाहना आपका शिद्धीक कहा के बात करें भी आप कौन बोले बले बताएं मैं सलीम बोल रहा हूँ और अंगबाद महाराज से सलीम जी क्या काम था मेर्जे वह आपने कुछ मैसे जाले थे गुरूप में मुकलेगा जैर मुकलेग बलके गुरूप है उर्दू में लिखा हुआ हाँ तो आपने कुछ तीन तलाकि उससे बाले थे शाहिद पोस्ट है इस तकाम से सुनिया पर सकूस में तो कहीं नहीं दिखा मुझे के यंदू भिव आदे प्ति आरुक यतिन प्क कर तकाम ने को पीड़ूर हुआ है कि झालर गणा ग्यार DaysUp आहिए हो ओने पोसमा दूआती दुरूप है के आपन दो घ्र पनोर जो जो हुआत दुरूप है टाप तो उसके ओपर उजाइज मेरता फिर लड़की यदा हुरत है उस फिर दूसा निगा सबस्ती हाँ हाँ उसकंदा मैं यह थोड़े कुछा है कि तीन तालाग की दलीले तो फिर कुरान कंदा अल्लाग तो तीन तालाग को एक बोल रहा है नहीं अगर किसी शक्स ने एक मजलिस में तीन तालाग दे दिया जो के एक साथ तीन तालाग देना हराम है बिद्दत है अगर किसी शक्स ने दे दिया तो क्या होंगा नहीं तो उसको एक ही माना जाएगा ना अगर वो दस भी तालाग देता है जो बोलता है तलाग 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 त आपके दिमाग में जो सवाल आथ थे कि मुझे सिद्धिक भाई से मुझे ये सवाल पूछने है नहीं मेरे जहन में सवाल नहीं था मैं अभी आया तो पर मैं देखा थुमारा मेसेज वगरा वो इस पिरिंश आपने शाच लिए कि दिये थे मैं ग्रोप में वो बात भी नहीं N Vehk लोज में अभी तक में बना कूला वह वहाला जो वो इस होँ लोगो ने सवाल किये थे भाद में विलू था एक हलाले के बारे में टक्रवाल्न प्रमस नहीं कवारम कि विली भाइज देतों प्रकाव sono हुला है उपनों, आप प्र denied नहीं जिंदगी में आपका नाम पदा रह जाता है आपने मुझे पूछे ना तो मैं भी बता रहा था आपको के माया अचा आलीड मुझे तो पर हजिस्ट जो रहती हो अपुंशनते पर आपके अप काम शक्त है यह एक आम शक्त हुआ जैसे आप बयान सुनेंकि आपके आली अब बात किया आती है कि जैसे आपने मुस्टाख सवाल किये तो फिर मेरा आपको फटा-फट दलील दे दूगा दलील पेश कर दूगा आपको हवाला ये बता दूगा और बता दूगा तो मुझे मतलब क्या है उसकी स्टुटी करना पड़ेगी जालो कोई बात नहीं है अप मेरी नजर इसलाम में कोई न side होंगे एहनत उसकी बात रखती है जो कुरान हदीत और इं इज्मा के सथ में हो बराबाबर मोड़ा जित है किसे शखिस ने एक सार तीन गजयन और टीन है किसे इसलाम ठीन, आपको एक बात रहे होंगे घौनध PBras आप हैं तो पितना ऑप मधत से अधित रहत रहे भाइं है कुछ तक है आप सब्सक्राइब कर है कि मैं तुर्ष निय्मन मालूमें किम अधर कोगी इन और सुपने इसनं और कुछ लर का कशुरी आप क्यों मिलड होई है आप अरे इतने राइट के चलो गर रहे है आप चलो कांटो चली भी मैं बन रहा हूँ कि अगर किसी कोई शक्स है एक जाहिल सक्स है अगर उसमें फॉर एजामपल गल्ती से अपनी बीई को एक शक्स तीन तलाग दीज़ा तो आप कहरें कि वह एक हूंदी और आप बलते हैं कि मैंने बहुत सारी हदीश है इसी आई भी है बहुत सारी हदीश है ने सिर्फ दो हदीश है जिसकी वज़े से एले हदीश अजरा तीन तलाग को एक मानते है जिसमें से सही मुस्लिम की एक हदीश है आधिकने जिसमें वह आधिय। दौर में रत्तों सारी ही हदिश है मेरे इस हदिश के अदर ये के लवी मैतिति एक मजलिस की तीन तलाग एक होती ती सराहत इस हदीश के अंदर नहीं है है या नहीं है सराहत सराहत या एक मजलिस की तीन तला के होती इस हदीश में लफ़ नहीं है हाँ इस हदीश के अंदर पहली बाद अगर हम इसको यह मान भी ले कि ये एक मजलिस की तीन तलाक एक होती वाली हदीस है अगर इसको मान ले फूर एक्जामपल तो बात आती है कि ये हदीस मत्खुल के लिए या गैर मत्खुल के लिए मत्खुल आपको किसे कहते हैं मत्खुल बिया कर दोता है मत्कुल बिया यानि के वो बीवी जिससे सुबत हो गई और गैर मत्कुल बिया वो बीवी जिससे सुबत नहीं हो गई तो इस इस हदीश में इस बात की भी सराहत है किया नहीं है यह मत्कुल बिया के लिए गैर मत्कुल बिया के लिए तो इस अधीश के अंदर बात की भी सराथ नहीं आई विए और ये अधीश सबसे पहली बात गायर मखुल दिया के लिए यानि कि जिस बीवी से सोबर नहीं विए उसके लिए अब ये बात अगर मैं बोलूगा तो मेरी बात की इसलाम में हुज़त है अबुदाउ शरीफ अधीश नमबर 2199 उस हदीश में अबुतरंतला अधीश नकल की यही हदीश जो है ना सही बुस्लिम में फिरम अधीश में उसमें इजाफा यह है कि हजरत अबुगा के ज़र में हजरत उमर के दौर में अपने आजिसमें के ज़र में अबुगा के जामेर हजरत अमर के इप्तिदाई सालों में जो शक्त अपनी दीवी को सोहबत से पहले तीन तलाग देता तो एक मानी जाती ये सरहात अबुदाव शरीष के अंदर आगी उसके आगी कि जादीशा सीम होई है मगर जाखो ये है के जो अपने दीवी को सोहबत से पहले तीन तलाग देता वह इस होगी ये सरहात इसके अंदर आगी दूसरी बात इमाम निसाय रह्मत अल्लह ने इस हदीश के ओपर जो सही मसलिम की जादीश है उस हदीश के ओपर बाफ कायन किया कि उस दीवी की तलाग यही हदीस है, मुस्लिम जो छाइश है, वही मतन है, बट इत्ती वात है कि इसमें हजरात उमर के 28 साल लिगए हूए, इमाम लीछाई ने और इसमें 18 साल लिगए हूए, मुस्लिम शरीफ में, बाईकी हदीस नहीं है, मगर इमाम जो है, ऐलिचा एजियो सोह मजलीश की तन तल जी तो फिर हम इस आजस का किस तरीकर मतलब लेंगे दूसरी बात और सुनो ना मेरे बताओनों मैं निकु जो जो इल्माइ के साम में पुलकर रगजया तो आपको मानने मानने मनो नहीं मानने मननो तुनो ना हो जन्द हो सुनो है थे का अज्रत आप मुझे जितना बताएंग मैं आपको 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 एक आपको आपको बीवी को सोबस पहले तीन तुलागदे एक मानी जाएंगी मुसाना फितनी हो जी शायबा तीसरी बात सही बुखारी के जिन ने वो लिए इशारा लिए हाफिस हजर उन्होंने उसके हदीसे नकल कि वो सारी और उन्होंने ये का कि सही मुस्लिम की हदीस इतला तो जब आता ना चैर्टर जिसमें कि आसलम के दोर में अर्भ उगार के दोर में तीन तलाकिक होती थी वो बहर मक्तु भी है के लिए हाफिस इपने अच्छानी रहमत अला जैने सही अपने इशारा सही वो बुखारी के अंडर लिए या आपको मैंने चार हवाले आपको मैंने इशाल लाग पुचारों का इसके रहे शाड या इमेश दे दूगा आप डे दे ना पर अभी जो आपने बता इसका हथे पर हजिस आपके साफ़ ताहिए हाँ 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 यह आजिस ताहिए होने के बाद जो लोग एक मजलीस के तीन तरह को एक मानते आ जाएं यह तो एक मानते ना देत ना तो यह तो जाय रमत्फुल दिया के लिय हो गया न? नजय तो फिल्ड़ वह बात जाने तो परेबात में करें पर जवाप देटाब अधीस का मतलब अब हमारा एलेजिस बश्वा क्या गरते हैं एक मजलीस के तीन तलाग हुती और आज के दोर में सोबट प्हले पर पी अपनी दीबीों को तलाग में देता आज के दोर में, देता या? ऐसा कि होता था? सहाबा के दौर में अल्ला के नभी के दौर में होता था क्यों होता था अल्ला के नभी एक अमी आईशा से मीका नव साल की उमर में हो अपने छे साल की उमर में हो अमी आईशा से और उनकी बिदाई कब हुई नव साल की उमर में तीन साल का ग्यात है एकाँ धर नहीं से अधार निजि syॉष है मुछं़ सी नीजिये को बीजी और को था यह से लागता। जो कुछ था हिन्वार्ट इस लिए एबने अब्बास ने को बयान की जो खुझ है जो रजो को बयान करनी उनका एक भी फत्वा ऐसा नहीं है कि आप मजलीस की तीन तला को एक भी फत्वा नहीं है उनके चार फत्फे महुझूर है उसनेत इज शेबा में भी है अब वो दयु शरीफ के अंदर है और अलग अलग जगए बहुत सार किताबों है तो अनके से चार मशूर फत्वे हैं तो चारो फत्वों में से एक बी फत्वा एक माझली इसकी तीन दलाप को एक नहीं बोलते हैं तीन ही बोलते हो तो जजो पो आप पर यह खाय को आख से पिशना कि आखोए है फत्वे से आप कैसा कशह ह이시ा iş साइव list? हज्ट अमर ने ये लिगने आप फत्वा के एक मचलिस में तीकई तीन तलाप 3 मान जाइगी हज्ट अमर ने… एक मचलिस के अरिन तीन ही उती थी तेन भूसको एक चाहजी के पर वाद्ट काहज़ है, कनुन चेंज ओया है उसका प्रिपर भूमर को तीन तभाक जाएगा तो तीन भाना जाएगा? बिलकुल, सब्सुर्त अपने दसवाल है कि आइसे हैना कूई? यहाँ है, सेम, सेम यहाँ है पर वूट अपने ? तो बता दिये न तो कानुन था अभी थो इन डाइक पड़ता दिए वहां अभी तुहागर्द के पाहिन है पहल को जो गहर मत्कूल और मत्कूल तो इन दों में कि और फिर अज़रत उमर को फिर ये अलग से हुकम देने की क्या जरूत आप हो लिए बिलकुल आपका सवार बिलकुल सब्सक्राइब मैं आपको बदा दो हदीश की लफ्स क्या आपको मालूं क्या हदरत उमर ने कहा कि लोगों ने जल्दी करना शिरू की इसमें जिसमें उनको महुलत मिली थी तो हम उसको अगर जारी कर गए तो मुनासिब है फिर उन्होंने जारी कर दिया यानि हुकम दे दिया कि जो तीन तलाग दे तो तीनों वाके हो जाएंगी यह अदीश के लफ़ज है ब्रावर जल्दी वाजी शिरू कर दीती है तो अगर कोई जार मत्कुल दिया यानि कि जिस बीवी से सुबत नहीं हुई उसको अगर कह रहा है तलाग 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 तो अगर वो पहली तलाब में इसकी बीवी निका से निकल जाती। लिए प्ल फिर को पहली तलाब में रिटर्णी देकर के बीवी अलोरि विए उल्मय माली डेकर निकल जाती। अदो लिंगा रिटर्नी के ओर रसलाब के विए। कोई अपनी बीजी को सोबक के पहले तेन दे तलाग, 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 तला तो एक माने जाएंगी, क्योंकि पहली तलाग में बीवी अर्मिका से उसके निकल गई, तो दूसी दो तलाग बेंगे इसको मतलब रहा गया। रहा कैने रहा पर यह सुनो यह पहली इसा याप तुदो मुझे, क्या बूले। जब बीवी पहली तलाग में उसके अर्मिका से निकल गई तो उसको बात कि मैं उसको तलाग दे रहा हूँ, दस, दू, पचास, दू, साथ दू, तो उसके उतर लागू हो रही हिए पहले में निकल जा रहे तो फिर कोई सवाल ने होता है तो इसलिए है कि पहले तेन तलाग एक मानी आती थे अब लोगोंने जल्द वाजी करना शेरो ही तो निन तीन तलाग दू झाणी यह लोगोंने जल्द वाजी कर्ति शुरू अब लोग समझते क हैँग कि तीन नहीं होती तो फिर लोगों ने जल्ब बाजी शुरू करके तो इसलिए अगर तुम्हार ने इनको सक्ती से हो गिया और नाफिस की कि वो अगर को तीन वो देरा तलाग तलाग के तलाग कर दे रहा है याई एक साथ में तुछको तीन तलाग है तो इसलिए अगर तुम्हार ने ये नाफिस की ते कानूर नहीं मुझा अभी अभी तलाग का तरीका है जैसा आपने अंदर चलता के तलाग देने के बाद से एक बार तलाग दी है तो फिर भी अपने घर में रहे सकती इसको इड़त के परियाड है फिर एक महने बाद उसको फिरते मदला वो पाख हो जाए फिर उसको तलाग देनी है फिर उसके बाद वो अपने घर में रहे सकती है जड़ जाके फिर वो अपने अपर हराम हुई है और फिर इड़त के बाद पिर वो शादी कर सकती किने तो फ इसके बाद में आती हिस्टाव मिन आ दो तिर्ट तिसरे तिल्द्ध किसी old корпus में कि अक मजलिस में तीन थुष्ष्ष्ष्ष्षै प्रजाएद मैने की तिल्दक में एक मजलिस में तिन त्लाख दिया। किसी साद्य थे और उनना इतनी दीडियू एक मजिसमे तीन तराझ दे दी इसके आल या खुछिंग किसी की बैहरशxicरा र Caoै किसी साद्य थे बैङ शाद को प्रांब्ष तीन आवरास होगे। और वोने ने कहा कि अभी मैं तुम्हें माजूद हो और तुम लोग पुराइं के साथ फिखिल रहे हो। तो मतलब आप एक मजलिस में तीन तलाग दी थी तो आप एक साथ तीन तलाग देने से नाराज हो गया थी। इसने लिए हमारे मुसल्मान भायो को भी एक मजलिस में तीन तला नहीं देना चाहीी और आप तो मुझेगे कर ले भी क्योः Ah अब पता है बो अदर एक मजलिस में तीन तला अग हो जाती न भाय हो जाती अल्द बात ना जेना चाहिए एक अल्द बात है अधिशा एचां हाँ हो जाती एक अलग बाँसे ना देना चाहिए एक अलग नतेथ हाँ आप मेरी बात नहीं समझाी है एक मज्ð sovereignty को लाग जयरा हम वाई आप 한번 ये मौत्धिष को 신ल गवैड एक मज्डिस को ङानति ना अच्छी बाँ नहीं है मगर किसी जाहिल सक्स में दे दिया किसी जाहिल सक्स में दे दिया तो वो हो जाएंगी नाफिज हो जाएंगी क्योंकि कुरान की आयत सरी आयत है कि जब तीसरी तलाग दो देजी को तो पहले शुवर के लिए हलाल नहीं जब तक कि जब अमर से निकाहना कर ले इसी आयत के तालुक से इमाम बुकारे अमतुलाग का बाप कायम किया है उन्होंने एक हदीस निकल की और वही आपिस इबने अजरत कलाने ने उसी आयत के उपर फताहुल बारी के अंदर लिखे कि कोई शक्त अपनी बीवी को तीन तलाग दे जुदा जुदा तलाग दे या एक कटे तीन तलाग दे तो तीनों वाक्या हो जाएंगी इसकी कोई ने लिखा हुए है हापिस इबने हजर असकलाने शराज सही बुखारी शराज सही बुखारी के अंदर हाँ तो आप आप सेंड कर देना प्राइवेट के अंदर मुझे इंशाला में देख लोगा मुझे मुझे इसके बारे पता नी ठार इसा अपने बता है कि इन गलत कर तो आपने को किसी इनसान गहाई अपने को कायबो जाहिथ है। 인साने कदर किये। अगर मैंने इसको मार दियार। så इंसन मारेगा है? तो इससी तरह, तीन तलाग देना चाहिज नहीँ है, अगर कोई जहेंगा तो फेंगा तीन वागिवाज वो जाती ओ। दूस्य मिलीई ठोस्ते। व्हात। during the formally if not, अब कोई शक हाला चाहिज में देने सकते हैं हमकर अब कोई शक्त हाला चाहिज में देता है तो नापिस होंगी क्या नहीं होंगी वो तो ने बोल सकता है मुस्लिन के अंदर जिग रहे कि उनसे जहाबा ने पूछे कि आपने जो तलाग हरा चाहद में दीती है आप पे मानी गई या नहीं मानी गई अभदला भी नुमार ने जराब ईया कि अहमा कुछ को मान। अपती है। अगर में में बीवी को अहला तेहितारीन तेन दलाग में तेहिता तो तो जारा मुझे आप यह ना पॉछाद देएtern neatly हराम हो एक उसमें मुझत है रिवायत नहीं अगर भी मेरी बीबी बो तीन तलक देता तो बूश के हराम हो जाती लो यंनिकर हालत हैज में तलक देना अच्छी बाद नहीं है रग् proprio मेरे मतलब यह दो यदिन उसमें तलक देता है तो उसके साथ में सोहबत करता है तो कुरान के आज़े खलाफ अमर करता है कि कुरान में हिसाब दिखा रहे हैं जिसने तीसरी तलाग दी वो पहले शोहर के लिए बीवी हलाल नहीं यानिकि उस तीरे हराम करी कर ला हूँ नहीं तो अभी जैसा आपने जो तो आयत में तर्जुमा लिए कि तीसरी तलाग के बाद दीवी पहले शोहर के लिए अलाल नहीं यह बात तोस्ता है यह तीसरी तलाग के बाद लेकिन तीसरी तलाग से मुराद जो अहिले जी जो लेते हैं क्या है पता है आपको को ही मुराद अच्राप की पहाँ चुन्व का वह या मुराद अव्य से पाद की मुराद और प bells मैंने ओजिकार हुत सबस्तात दू लगेर। तो तीन ही होने वाली और गुरान में जिकर करके कि तीसरी तलाग के बाद दीवी हलल नहीं है है तो बही अब मैंने आपको चो अदीश के रहे हूँ कि एक मज़िस की तीन तलाग तीन ही होती है उनका क्या है फिर हो हदीश का जला जो आपने जोगे हजीसे बताए ना मुझे हाँ तो आप उसका एक स्क्रिंग साट मुझे बेश जो दे दूँगा एंशलाब मैं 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 आप आप मुझे उस्क्रिंग साटा कर भेश देंगे तो फिर में जोड़ा हजीस पढ़ दिलूगा और और तो मैं आप इसको फुद पढ़ लूगा और असा जो भी मेरे दिमाज मोई श्क्रिंग जो भी रहंगे हाँ हाँ तो मुए अपरे आपने आलिमों से पूछ रहाँ जो सही सारेगे से मुझे संधा पाते हैं किस सारेगे संधा ते हैं कि आप सीजो बाते बताए हो इसको अपरे लूग रहाँ है जो भी मेरे दोकिस के बाते हैं यह घुख में उल्म जो एक भी विए ती कि उपर ने कीक करें तो मुझे इसके बात दीनी इसके बाते हैं इस लोग्र को एन कीशे करी दो हुं तो मुझे अच्छ भूशन मेन सो इसके बहुत मारे हैं। इस अच्छ झार में जाइक विए जोफालिस को हान। दो शहरा हैं,, इसन की चाहर हैं। जो खक्रने आले मट हैं cuálशन इसे लु स्कमा से जोध booklet कि कुई शर्ट एक साथ तीन तलाग देता हो, तीन वाक्य होंगे, इसमें मैं सहाबा के असलाग के लोंगो कौल भी जेश दूँगा क क्या जर्फ आप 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 अले अधीस हाँ,- माशल लागे कि हो किनो अपको लिए सो के अपको साव रहा हुआ? अब अदिसव और लग मरत हुआ हब को तो आपको प्नोंघ जर्फ जर्फ को डिने जर्फ करें कोम मैं लुडफ में करीफ्टा हुआ? तो, two, one, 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 one an ne, ne, undotur की बात नहीं लख बहुता है वहीं सब्सक्ता है तो, जैसे मेन आज को तम शुरॉत में पहिए बात भोल दीजी मैं एक आम इंसान हो और जिस तरीके से आपने भुस्त को की इस तरी कि आपने डलायल पेश कि ए तो एक आम इंसान डलाय जैसे पेश नहीं कर सकता भी मैं अल्या की कसम खाके गए तो कॉल पे कि मैं एक आम इंसान मेरा ना मुहमाद जली मैं नहीं और अबाद में रहता हूं मैं एक आम इंसान हो, मैं किसी मदर्से से फारिग नहीं हूँ नहीं हो, वो नहीं कह रहा हूँ मैं आपको मैं यह महीं कह रहा हूँ कि आप कोई मालिम होए यहाँ जो बोल रहे कि आम इंसान, यह नहीं बता रहा हूँ करता हैं अगर मैं स्टड़ी करता कि मुझे फूल तलाग के बारे हैं जो भी इतनी हदिसे मुफश्री मैं आयना बोलो आयना शाफिय के जितने भी है करता हैं तो इंशालला मेरी और आपकी जो लेंग्वेज मेरी बहुत फराख रहता हैं यह बात मानते के आप जो कि मेरी इस्टड़ी नहीं है तो मैं आपके हर बात को हाक आपके सुनो और आखरी में जवाब दोगा कि मैं पल कि आपको बोलता दूसरी बात दूसरी एक और हुँ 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 ह बने में चलिक पर कर स्फिक्राइए। उसको गलप तरीकी से लेके जाते हैं। जो गलप तरीके से लेके जाते हैं। उसका गलप सर्फ और जाती है। तो उस मसले को इस्तेंबात करना चोड़ देते then उसी मसले जिन घलक इस्तेंबात करते है और बोलते ही इनके अकाइच के इनके अकाइच में बीज़ाँ आपको एक बात हो कि कॉलें अदर के बात करें ना आजके दोर यहादित तहकीक करनेवाले, यह नहीं बन सकता है, अजके दोरका घर मुकलिश के लिए अपने eden करताा है ताहधिक की आहिक, वाल जायान है। यह नहीं बन सकता है। यह किसमेगी उनके लिगा हूं। पनी पाती भी पाते हैं। 對啊। पहले इसले से मान लेते हैं और कहतें कि सही बोलते हैं, मगर उनकी उनकी नुचिश कोई कोई दलील रहती है और कोई अकिकत रहती है आत्रे की तक नहीं मिलती दलील कुई नमाज में नमाज को ऐसे नमाज के लिख भी ना हम अधितitter उस शक्स की एक राकाद भी नहीं जिसने सूरह फातिया ना पड़ा तुनिये तो से इवने माजा की अधिस है उस शक्स की एक राकाद भी नहीं जिसने सूरह फातिया ना पड़ा मगर हो इमाम के पीछे यानि इमाम के पीछे सूरह फातिया ना पड़ो सही मुझ्मिम क이 अगर एक हधीस है हाँ खामुश हो विधा नहीं जिसने सूरे फातियर उससे जायद ना पड़ा अब तुम जायद करते हैं इमाम की बीछे यह जायद तो नहीं करते है अब सही मुझ्मिम के अगर हधीस है क्यों शक्स की नमाज नहीं दूसरे ठीज हगा prophet नहीं स्क्राइस इस में सुरय फ़ासरे सब्स्क्राइएं निकर इतनो अगौर इतना आBSझरा सब्स्क्राइए कि मुप करत का लव॥ इसमें जाइश का लवथ नहीं है तरॉक पहली हदेए के लग्या का लेकिशेव वो ये वाली हदिश है मुस्लिम की हदिश को मुकमल हो रही उस हदिश से दराबर यानि कि इसमें जायद लगज़ है तो ये हदिश में मुकमल हो रही और ये हमको जायद किराद अकेले में या जब हम इमाम में तो उस वक करनी चाहिए जब हम अकेले नमाद पढ़ते हो तो हमें सुरह फातिय भी पढ़ना चाहिए और जब हम इमाम बनते हो तो उस वक्त भी ज़ायत वो करना चाहिए किरात और इसमें भी करना चाहिए और इबन-माजह कि जो मैंने अपको अपना चाहिए बनते हाफ भी नहीं उस हडिस है आपको ताओ सालाता है मैं वही हदीश होटा ना कि उसमें इमाम का लफज नहीं है सराथ में इस अदिस के अंदर दूसी हदीश में मिल देशाथ दूसी एक हदीश है अब उसे एक सहाभी से वो बन दे कि तुम में से को एक इमाम बने क्या बड़े हो तुम में से को एक इमाम बने जो टद्दीर का है आप भी का हो जब वो किरात करे रहे तुम खामुश हो जाओ जब वो गहरिवमगजु पिलए व्ला जालिन कहでも Central जब गहरिवमखु पिलए विया वन जालिन कह तो तुम आमन काओ और यह यह हम अपने हम अपने हख लगा रहे उसके अंदर के अधिस का मतलब यह है कि उसके अंदर और वो भी आज आ जा रहा है मकटदी आ जा रहा मगार दूसरी यह मुक्तदी के लिए सुरे हातिया परना वाज़ेफ फर्ज नहीं है दूसरी अधिस सही मुस्लिम के अगर मान लेके वो इमाम की पीछे पढ़ने के लिए तो इसको भी मानना पढ़ेंगा कुछ शक्स की नमाज में जिसने सूरे फात्यों से जाय दना पड़ा अब सही मुस्लिम के अधिस को जईफ बोल नहीं सकता है हमारे बागी अधिस को जईफ बोल देंगे मगर इस जईफ नहीं वह घुज़ लोगा है लासलाता अल्यमन यफर दी फाचल किताब फसाइदन यानि उसमें जायत के लफज आए वोना किरात में कुछ हदीस का क्या मतला है तो वो बनीगे अकले नमाजी के लिए तो बना मुझे हदीस के लिए लफ़ बताब अकले के लिए है अर नमाजी के लिए उनको पूछना को रादिल के लिए आवो जो सीने के हाथ बानने के सही के गलर दे सीने पे हाथ बानने की एक भी हदीस सही नहीं है मौज़ूद एक भी हदीस नहीं और बड़े बड़े चार उमा इमाम एहमद बिन हमबल सीने के उपर हाथ बानने को मक्रू बानते क्या बोलते हैं इमाम एहमद बिन हमबल मर्द को सीने पर हाथ बानने को कहते हैं मक्रू है इमाम एहमद बिन हमबल इमाम शाफिर एहमद उलाल है नास के उपर, उपर हाथ बानने के कायल है, तहतु सुर्रा के कायल है, तीने के हाथ बानने के कायल नहीं है, जब खड़े हो तो फिर अपने दाए हाथ को बाए हाथ के जीरा पर लखे, तो फिर जीरा तो बोले कोनी के इसे हो कहते हैं, जीरा किसको बोलते हैं, जीरा कोनी से वंनेने बेके पिजनेक कोनी तक मतली तक है बाजी मिनला भुछ तक चली के जो हिसार देता सका जिरा अब तुम का रखते हैं, जिरा को रखते हैं, अहले अधिस रखते हैं, अहले हतेली को रखते हैं, जिरा को जिरा के ओपर रखते हैं, अहरे हदीश में क्या है, यत को जिरा के ओपर रखो, यानि कि पंजे को हतेली के ओपर रखो, तुम पंजे को हतेली के ओपर रखते हैं, ये तो ये दो बाग वो उसके अंदर नाफ के निचे रखो नाफ के ओपर रखो। तो पीने के ओपर रहो, नगर वो यत को पीरा के लखे तो पीने पर हाथी ने आज़गा, वाइल बिन हज़र की अधित है नहीं, कि अपने हाथ को अपने सीने पर रखा, बाए हाथ को और उपर, उपने खुजाइमा की जो हदीस है, वो बोलड़े ना, शायदि बने खुजा कि क्या बोले उन्हें ने, और एल इह ज़रास का उसूल है, एल इह ज़रास का उसूल है, कि इमाम मुकारी जिसराई को मुनकर और चदीस कह दे उसकी हदिस हमारे बार रुजजद नहीं है यह आएल अजीस हज़राथ की बशूल है तो यह दूसरी बात की वह जैए धीस उनके नजदीक जई होगी और उसके बादे उसके नजदीक जेए रभागिस को जी जब उनके नजदिक जो उसूल है कि मुनकरिन हधिस को इमाम बोकारी बोल दे तो फिर उसको नहीं माननी चाहिए तो इसको क्यों मानते हैं वही तो हमारे धिस भाई के गलती है कि वह उस हदीश को अभी य्विडियो फर्फिति नहीधरबादी मालूगा आखको? नहीं नहीं पता फश्यों दिन हिद्रवादी ने अधिस को कि था अपोजेट के हमारे एले अधिस बहिए है यह अधिस को सही बोलते व़कि हदीत जईफ है उसने वजिए तो पर पर उपडेक्शन की लोगों ने कि हदीत सही है सही बागे तक अल्यामालबानी देन उल्हा हदिसुक्ण जईफ है। उन्होंने उसके नीचे लिघके कि मॉमिल इसमाईला यह वी जईफ हुई। उन्होंने ऐसा नहीं लिखे। उन्होंनने लिखे और इस Nahum i'י another लिखे ज़े। कि इस तक इसमेली हुई। ऐसा लिख दिनोने मतलब लोगो उल्लू माना दी हाँ है एक लोना जाए बोले वाई के मान तो चाल जाएंगे ना तो नई भी है था हाँ ने क्या लिख ले इस अधीश की सनज जाईस है क्योंकि इसके अंदर मौमिल बिन इसमायू लए हाँ वजे ये मौनकरूल अधीश है मगर ये अधीश सही है मैं आपको इसका भी स्कीन शॉट लेज दूँगा क्या अधीश को पर ये सपाना तो इसके बेदादँ है आदिस ना के लिखे चे क्याहँ वह था तो फिर आप वहाला दे सकते हैं मुझे बिल्कुल दे दे देंगे तो फिर मुझे उसके टेज़े ना और मुहमद करीम भाई आप से बात करके खोशी होई लेकिन कैसा यह वह बहुत सारे ना समझाने के तरीके रहते हैं तरीके ना जो फिर मुझे ना जो जो प्रिश्ट सारे तो इस अपनों बैस पोश अलने के उन्दर आप मुझे रहते हैं और यह फालतु की बाते रहती हैं बहुत सर तक बहुत साओगराशी को अपतर गोर आज बाक उर्ठ कई नहें तो मेरा क्लास में आज साथ में अब्ला बी फार्म की ते तो यह हमारी क्लास में तो अग उसके में लुट कहे कneath रहा है थी कि बात ही अप मैं आपको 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 अपने लिखे से बड़े हन्फियों कि हमाँ ऐसा होता वैसा हो तो मैंने पड़ा और मैं आपको को कॉल गिया बस इसे आदा मुझे निखा तो आर्टीस की पीछे एक पास मंदर रहता आपको पता यह बात कि आपको कोई गाली देता है तो उसकी पीछे एक वजा रहती है कि वह गाली क्यों दिया मुझे यह बात आप जानते है क्या तो यह मैंने ना में अच्छा नहीं लगता है तो किसी को हर्ट करना लेकिन मैंने तो एक लड़की के वह बारे में बता है कि अपना आई लएदी सा यह जो बात है रहती है कि यह बात है कि अँच्छ नहीं करनी चाहдаगर तुमको संचि इसला करनी की अट्रिषी की इसी को संझाना है तो एक्प्र तरीके से आपने मुझे गुष्टभों की अगर मुझे प्रज़ था ठीड़े तरीके से बोलते है यकीनल मैं आरस की इतनी अगुए दिर्विश को नहीं है, इसके वर बायात के ओपर रखने के अधित नकल की और उसके नीचे उन्हें ने उनका फाइदा उनका ख़ोगे उन्हें के इसके ने इक चीज लिखे कि बाज साहबा और बाज एहले इल्म नाज के नीचे या नाज के उपर हद बंदे थे क्या लिए उन्होंने बाज साहबा बाज साहबा या एहले इल्म नाज के नीचे या नाज के उपर हद बंदे थे इसमें सेने का कई जिक्रन नहीं है उनाम यदिने सेनिया हां एक जिले में कवाल है जी बोली है ना कि जो आहना प क्या उतले है तो क्या बांते हैं मैं बात और आगे करता है इमान इब ने टाहिमिया मानते हैंनको मालूम है जिली इब इब आनाम सुने ना इमाम किभी ने तैनिया ये मतलब वहले जाए जाए है वो एकुल इस्लाम बोलते है उनके टाइक है कियम जौजी रह्मतुल्लाल है ये दोनो इमाम एहमद बिन हंबल तीन और एक चौधा कोई नाम में मेरे जहन में नहीं आ रहा है ये चारो हजरात कहते हैं मर्द को सीने पर हाथ बाणना मक्रू है मक्रू बोला तो जाएज नहीं है मतलम न टैस न के हिता ही जो मक्रू बynı करेद आर जो भूड़ों नहीं देवे अब अवरते सीने पर हाथ की उबानती है यह जिसके जब दलीन रहेंगी तो भी पेज़ देना अवरत को छुपकर उसका हुकुम पढ़ने का क्या पने हो नमाज पढ़ने का छुपकर यह जितना हो सके क्लोज में हो सके तो यह परे नमाज अदिस में लिख रहे इसलिए औरत में जादा पय क्शक्षा होटे लाँ ओर ढूर्मार रहे, और डूकर आज़ना थोर्बना बज्या इसलिए और वर्मार करते लिए, कि वो सीने बाराद बाने अब यह हुकम हमने नहीं दिये यह बड़े बड़े अस्वाफ में हुकम देगी गए जो सहाबा के दौर में थे यह जिन्होंने सहाबा को देखा अल्ला के रसुल के अधिस होना ना जैसे उसकर ना बताए जाए कि वह औरतों के लिए सीने पर आद बानना आद बानना था कोई सहाबी यहाँ कोई सहाबी यहां जाए आदाद अबुबाकार उमाद जो भी जो जितने पी सहाबी है कर दो नाज पान हे थे मिपने के बाद जो मुझे आप मुझे आ प्राइवेट जाए नाज की वी इसक्ति नाज की अपान होती है कि अशेते पतके इसके तरह किकत है ने अशे आपड़ प्रब्ध और इहां आपने लुगर है आपने बात को हुए आपने लुक्न आक मुझे का बुलाने की कोशिशिश करता है. व्लाए उसका दीन उसका फाकिक हो, यह उसके दिमाज में कुछ भी चादा हा, लेकिन फुश सा शiddmostा है, मेरे भी पाइस भी आचाए ल की कोछ भी करें. डिल बुल ब बुल. है के लिए और भी? नाद के नीचे आज बानने कि था बानने के जो वह. उसके अंधर सही पार ही यह को हदीस मैंने अपको यह बतमा हदीस मोझे पने पर हणने आज बानने के इसनदाँ ना आरीटी सवर और रहा गां यह. सीने पर रहो इस तरहींगे से रिवायत एक भी सही रिवायत नहीं एक भी सही ऱटी मगर बहुत सारे एहल इलम ने नाउस् Gabe नीचे हाथ बाने अन्नाफ के ऊपर बाने अरे टेरीनी से रिवह म्तल है रहे उसको उनके पिजाब के नकल कर दिए कि बाद सहाबा नास की नीचर बाद सहाबा नास की पर हत बंदेते तो उनके इस कॉल की वज़े से उन्होंने जब सहाबा का वो नकल किया कि सहाबा का मलिय था तो किसी जईफ रावी की वज़े से अधिस जईफ नहीं हो जाती तो इस वेसे उस अधीसे को जही मानना परता है बहुत सारे अहले साभाई ने अपने बहुत सारे उल्माई ने उस अधीस को सही भी का, किसी के नजर में अधीस जही भी हो सकी जो ठीक है आप मुझे सारे दलाईल सेंड कर दो प्राइवेट चैट के अंदर इंशाललह में उसकी उपर और जो कि आप दलाईल प्रिस किये तुम्हें उसको होसा कि तुम्हें किताबी दो टो प्रीडियमे डॉल्लेट करके दिलकुल चेक रों इंशाललह में अपर दूसरी में आपको एक लास बाफ बोलके कॉल रख देता है, बोलो बोलो बोलो, दलाग के मसली के उपए इस बात है, फताव सनाया जो है, मालूँ आपको, नहीं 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 पर दो, एक मिनिटा, एक अहले अधिस के बहुत बड़े आलिम है वो, उनका नाम है मौलाना अबू सनावला अम्रुद सरी, हाँ हाँ, सोने सोने सुने गया, इनके किताब है सतावा सनाया बोल गए, इन्हों ने इसके उपर है न, जिन नमबर एक, सफा नमबर 219 के उपर लिखे, एकदम साफ अलफाज में लिखे, अतल बात यह है कि मुझीद मर्हुम ने जो लिखा कि तीन तलाग मजली से वाहिद, मौदिसीन के मौदिसीन, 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 म बिसीन का है जो शेख अलिया के फत्वे के पाबंद है और उनके मुक्तवी है ये फत्वा शेख अलिया के अवल आठवी में दिया था जो उस वक्ते उल्म इसकी सथ मुखालिफत की थी जो शेख ये सिर्धा के छूपा जूपाल के जा ये इन्हों ने बात लिक्षी कर इसकेंदा कि जो मस्तवा के तीन तला को एक मानने का ती जो शेखते तीन तला को एक तर शाज प्रफ़त है जो शेख का मुखाल जदने क्ई एबने आहला-ज़ल शेख इसमयर को शेंद बोलत ना आप कुछ साथ हर चीजे इंसा लख जी बोलिया ना अपर अरंगबाद में कहा पे रहते हैं? मैं रोशंगेट के. रोशंगेट के? जी. आप कासे? मेरा क्या बोले? आप कासे? में धुलिया आप पता हैंका? हां मालेगाओ. मालेगा ने दुलिया है तो अधर्व आता है ना मालेगा दुलिया हम वही पे रहे था रखार राउशन केट प्यार मेरे दोस्री रहे थे दोसिन कि यह नहीं चल्ला वहा दिल करके करी कि तो उसके हैंगे राजीं को बदा है पॉन का रहा है कि नहीं तो सकते हैं। कि वह तो बहुत बड़ा है और शॉर्छ को बैरन सल्मान चा उसको बैर करना का दो रिश्चा लाता है।